Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS EDUCATIONS. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जो भी ignou के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स में ignou में अपना एडमिशन ऑनलाइन कर लेते हैं, उसके बाद क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं, एग्जैक्ट डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूं, जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो अपडेट्स हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुंच सके। वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो एग्जैक्ट डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो भी स्टूडेंट्स ignou में अपना एडमिशन कर लेते हैं ignou के एडमिशन पोर्टल पे, इसके बाद उनको अपने पर्टिकुलर सेशन, अभी जनवरी 22 है तो यहाँ पे, वरना अन्य के लिंक भी मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन जो होता है एडमिशन करने के एक वीक के बाद यहाँ पे लॉगिन करके चेक करके रहना है कि आपका एडमिशन कंफर्म नहीं हुआ है या हुआ है। आपको अपना रजिस्टर्ड यूजर नेम यहाँ एंटर करना होगा, उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना होगा और लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन मैं ऑलरेडी किया हुआ हूँ, करके दिखा रहा हूँ। ये कैप्चा एंटर करेंगे और यहाँ पे लॉगिन करेंगे, लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका आ जाता है डिटेल्स। तो अगर आपका एडमिशन करने के बाद यहाँ पे प्रिंट आइडेंटिटी कार्ड में यहाँ डाउनलोड आ रहा है ग्रीन कलर में, तो आपका एडमिशन कंफर्म हो चुका है। इसके साथ ही यहाँ पे आपका इनरोलमेंट नंबर भी टॉप में जनरेट हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका मतलब ये है कि आपका एडमिशन कंफर्म हो चुका है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे चेक कर लें एडमिशन डिस्क्रिपेंसी, आपकी कोई डिस्क्रिपेंसी तो पेंडिंग नहीं है। अगर कोई ignou रेज करती है तो आपको क्लियर करनी होती है। उसके बाद आप यहाँ पे माई एप्लीकेशंस में आके अपनी आईडी में माई एप्लीकेशंस दिख रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल्स आ जाएगी। तो इस तरह आप चेक कर सकते हैं। और आपका आईडी कार्ड जनरेट हो गया तो डाउनलोड कर लें, डाउनलोड पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड मांगता है आइडेंटिटी कार्ड ओपन के लिए, तो जो पासवर्ड है वो इनरोलमेंट नंबर ही आपका पासवर्ड होगा। तो ये थी पहली इन्फॉर्मेशन। अब नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। इसके बाद आपको यहाँ लॉगिन करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है। और उसके बाद आपको नेक्स्ट ignou का एक समर्थ पोर्टल है जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। आपको यहाँ पे मैं लिंक दे रहा हूँ IGNOU SAMARTH PORTAL करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस लिंक पे आपको क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा और न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा। इसमें आपको यहाँ अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, जो आपका कोर्स ignou में जिसमें आपने एडमिशन लिया है। स्क्रॉल डाउन मेन्यू से यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो ignou में आपने अपना नाम लिखा है पर मैट्रिक रिकॉर्ड, तो वो नाम आपको यहाँ लिखना होगा। उसके बाद आपका इनरोलमेंट नंबर जनरेट होता है वो, और उसके बाद आपको ये कैप्चा एंटर करना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो आपका ओटीपी आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे आता है। उसके बाद ओटीपी ज़रूर आएगा अगर आपने रजिस्टर्ड ईमेल लॉगिन की है तो। उसके बाद आप सब सबमिट कर देंगे, रजिस्टर्ड हो जाएगा, पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। उसके बाद आपको इसमें लॉगिन करना होगा इस पेज पे, इस पोर्टल पे यहाँ पे। तो आप लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद लॉगिन भी आपको करके दिखा देता हूँ। जैसे कि ये लॉगिन हो गया, आईडी पासवर्ड आपने ID enrolment number, user name और पासवर्ड आपका जो आपने जनरेट किया वो। उसके बाद ये कैप्चा एंटर करेंगे। कैप्चा एंटर करने के बाद आप देखेंगे और आपका लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन यहाँ पे करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पूरी डिटेल्स आ जाती है। यहाँ पे डैशबोर्ड, आपका प्रोफाइल क्या है सब आ जाएगा, आप किस कोर्स में रजिस्टर्ड हैं। तो आपको यहाँ पे जो भी आपको सर्विस अवेल करना चाहते हैं, सर्विसेज टैब है, इस पर क्लिक करके आप सर्विसेज कर कोई भी लेना चाहे वो ले सकते हैं। ignou की जो भी फैसिलिटीज अवेलेबल है यहाँ पे डिस्प्ले होती है। इवन एग्जामिनेशन फॉर्म सब यहाँ से भर सकते हैं, सारे असाइनमेंट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक अलग से भी दूंगा। तो अब बात आती है कि आपका कब क्या करना है, कोर्स वाइज कब क्या करना होगा। अगर आप बैचलर डिग्री या फिर मास्टर्स डिग्री के स्टूडेंट हैं तो आपको अपना यहाँ पे टाइमली अपना जो भी एक्टिविटी जैसे कि री रजिस्ट्रेशन सेकेंड ईयर के लिए फर्स्ट ईयर के एग्जाम से पहले करना होगा। इसके अलावा जो अन्य चीज़ें हैं वो बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको कोर्स वाइज कवर करते हैं। तो जो भी ignou के असाइनमेंट की बात आए तो जो भी ignou में अभी जनवरी 2022 या किसी भी कोर्स में आप एडमिशन लेते हैं, अभी जनवरी 2022 सेशन छोड़ दीजिए क्योंकि जनरल वीडियो ये है, सेशन स्पेसिफिक नहीं बना रहा हूँ। तो आप मान लो अभी अगर आपने ignou के किसी भी सर्टिफिकेट प्रोग्राम या फिर सेमेस्टर पैटर्न कोर्सेज जैसे कि BCA, MCA या फिर कोई डिप्लोमा इन मैनेजमेंट ignou का है, PG डिप्लोमा जिसमें कि सेमेस्टर पैटर्न है, इनमें अगर आप एडमिशन ले चुके हैं या फिर छः महीने की ड्यूरेशन के सर्टिफिकेट कोर्स में, तो आपका एडमिशन लेने के बाद छः महीने के बाद आपका एग्जामिनेशन होता है, पाँच महीने के बाद, यानी कि अभी तो जनवरी 22 में एडमिशन ले रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पे, तो सर्टिफिकेट और सेमेस्टर कोर्सेज का एग्जामिनेशन उनका जून 22 में होगा। और उससे पहले उनको अपना जो असाइनमेंट है वो मार्च अप्रैल में सबमिशन करना है। एग्जामिनेशन फॉर्म अप्रैल में जब ओपन होगा या मार्च एंड में ओपन होगा तो सबमिशन करना होगा, तभी आप एग्जामिनेशन में अपीयर हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका नेक्स्ट सेमेस्टर का एडमिशन यानी कि री रजिस्ट्रेशन पेंडिंग है ignou में सेकंड ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर के एडमिशन को री रजिस्ट्रेशन के नाम से जाना जाता है, अगर आपका पेंडिंग है तो आप अपना जो भी एग्जामिनेशन आपका जून में होगा तो उससे पहले वो फॉर्म मई में ओपन हो जाता है, अपना नेक्स्ट सेमेस्टर या नेक्स्ट ईयर का एडमिशन जरूर कर लें, जिसे रजिस्ट्रेशन के नाम से जाना जाता है। तो अब बात आती है उन कोर्सेज की जैसे कि बैचलर डिग्री यानी एनुअल एग्जामिनेशन पैटर्न कोर्सेज जैसे कि B A G, B S C G, B com G या फिर मास्टर्स के लगभग कोर्सेज या फिर B L I S, M L I S, बहुत से कोर्सेज हैं, बी टी एस या फिर B S W, M S W. तो इन सब कोर्सेज में M A English, M A political science, ये एनुअल एग्जामिनेशन पैटर्न कोर्सेज है। इनमें अगर आपने मान के चलिए अभी जनवरी में एडमिशन लिया है तो आपके सितंबर में असाइनमेंट जमा होंगे, अक्टूबर में आपका एग्जामिनेशन फॉर्म जमा होगा और आपके नवंबर में सेकंड ईयर के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे और दिसंबर में आपके फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन होंगे। ये स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। तो ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ignou के क्या आपको करना है, असाइनमेंट कैसे बनाने हैं, ये वीडियो भी बहुत जल्दी मैं बनाने वाला हूं ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिल सकें। इसके अलावा एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कैसे करते हैं, कोर्स वाइज वीडियो भी धीरे धीरे इस चैनल पर अपलोड की जाएगी। तो आप हमारे चैनल AIS EDUCATIONS को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि जो वीडियोज हम अपडेट करें आप लोगों तक पहुंच सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के लिंक है जहां पे आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि अपडेट्स आपको टाइमली मिलते रहें। तो ये थी हमारी आज की ignou की बड़ी अपडेट।